नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। सत्ता और कारोबार का गठबंधन राजनीति से लेकर अर्थव्यवस्था को बिगाड़ कर रख देता है। 16 अगस्त को वरिष्ठ वकील दुष्यंत दवे ने सुप्रीम कोर्ट को यह चिट्ठी लिखी कि जिस तरह से अडानी ग्रुप के दो मामले को संभाला गया उसमें बहुत सारी न्यायिक अनियमितताएं हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। तो सर, पहला सवाल यही है कि अडानी ग्रुप, Narendra Modi का हम नाम सुनते रहते हैं आपस में जुड़ा हुआ, लेकिन जानते नहीं कि अडानी ग्रुप क्या है। ये मामला क्या था जिस पर दुष्यंत दवे ने आपत्ति दर्ज की है, इसको
देखिए, अडानी ग्रुप का हवाई जहाज लेके मोदी जी ने चुनाव प्रचार किया 2013 और 2014 में, ये सब सबको मालूम है। मगर अडानी जी, GautamAdani जी को बहुत लोग पहचानते नहीं थे। 15 साल पहले किसी को मालूम भी नहीं था, 20 साल पहले कौन है। आज वो भारतवर्ष में सबसे अमीर व्यक्ति में एक हैं और उनका बहुत बड़ा एक कारोबार है, उसका जो बहुत सारे कंपनियां हैं, लगभग डेढ़ सौ, दो सौ से ज़्यादा कंपनियां हैं। उनका कारोबार भारतवर्ष में है, विदेश में है और अलग-अलग चीज़ों में है, जैसे विद्युत उत्पादन, विद्युत वितरण, कोयला आयात, कोयला खनन और बंदर जैसे हैं जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है Mundra, भारतवर्ष के निजी पोर्ट में सबसे ज़्यादा, और भारतवर्ष का वेस्ट कोस्ट में, ईस्ट कोस्ट में बहुत सारे बंदर, आ, हाँ, जो जो पोर्ट्स कहते हैं उसी के ऊपर, और भी बहुत कुछ है।
बंदरगाह, हम्म हम्म
हम हम जो जो तेल खाते हैं ना, जो विदेश से आयात होता है, उसमें भी अडानी जी का कंपनी है, फॉर्चून ब्रांड, बहुत सारे आ, सेब उन्होंने विदेश से लाते हैं। एक समय अडानी ग्रुप ये हीरा का भी और सोने का जो अलंकार है, इसमें भी उनका बड़ा कारोबार था, और भी बहुत सारे वो रियल एस्टेट में हैं। हम लोग कहते हैं कि one of the fastest growing, जो सबसे तेज़ी से, जिस रफ्तार से अडानी ग्रुप का जो कारोबार बढ़ रहा है आने वाले कुछ सालों से, आज नहीं कुछ सालों से।
हम्म
आ, मोदी जी मुख्यमंत्री होने के पहले से भी उनका कारोबार बढ़ रहे थे और वो रफ्तार बढ़ गया आजकल।
हम्म
तो जब 16 अगस्त को दुष्यंत जी ने, दुष्यंत दवे जी ने ये एक चिट्ठी सारे सुप्रीम कोर्ट के, सबसे उच्च न्यायालय के सारे जजेस को चिट्ठी लिखा, बहुत लोग आश्चर्य हो गए थे। उनका क्या कहना है?
सरल भाषा में अगर हम समझाएं, उन्होंने जो हमारे chief justice of India Ranjan Gogoi ji हैं उनको लिखा कि जिस तरह से आप छुट्टी के समय एक खंडपीठ आपने गठन कर रहे हैं, हमें लग रहा है कि एक जो बिजनेस ग्रुप है इसको सबसे फायदा मिला। उनका दो केस आपने सुना और उनका फायदा हजार करोड़ से भी ज्यादा होगा, हजारों करोड़ होगा। उनका कहना था कि जिस समय जब छुट्टी होते हैं सुप्रीम कोर्ट का, सबसे जो वरिष्ठ जज वो नहीं रहते, जूनियर जजेस रहते, मगर इस बार आ गया।
हम्म हम्म
तो इसमें बहुत सारे उन्होंने प्रश्न चिन्ह उठाया कि यही रंजन गोगोई जिन्होंने जनवरी 2018 में और तीन जजों के साथ कहा कि उस समय जो हमारे देश में जो chief justice of India Deepak Mishra ji थे, जिस तरह से वो खंडपीठ का गठन कर रहे थे ठीक नहीं था। आज दुष्यंत दवे जी से, दुष्यंत दवे गोगोई जी से ये सवाल कि आपने उस समय आपत्ति जनाया, आप उस समय कभी भारतवर्ष के विश्व में कभी नहीं हुआ कि चार सुप्रीम कोर्ट के जज आके मीडिया के सामने, सबके सामने ये सारे उस समय का दीपक मिश्रा जी के बारे में आरोप लगाएंगे। Justice जो रंजन गोगोई जी उस समय कहा कि जज लोया, लोया का केस में भी उन्होंने जिस तरह से हियरिंग हुआ, आज सो दुष्यंत दावे जी कह रहे कि आप ही ने जो कहा, आज देखिए आपके सामने आपका रजिस्ट्री किस तरह से एक केस पहले सुन रहे, बाकी केस बाद में सुन रहे हैं, किस तरह छुट्टी के समय ये सारे खंडपीठ जो बेंच कहते हैं गठन किया।
हम्म हम्म
और दोनों बेंच में भी Justice अरुण कुमार मिश्रा है, एक बेंच में अलग अलग जजेस हैं। उनका सवाल है क्यों आपने जो आपका जो एक तरह से नियम है उसका लग रहा है उल्लंघन हो गया, अचानक एक केस पहले आप सुन रहे हैं। हम सब लोग जानते हैं सुप्रीम कोर्ट में सारे जो हमारे न्यायालय में बहुत सारे केसेस पेंडिंग होते हैं, तो इतना जल्दी क्यों था, इतना जल्दी में ये सारे हियरिंग जिस समय सुप्रीम कोर्ट का छुट्टी हो रहा है, ये सारे सवाल उन्होंने उठाया। और इसमें अडानी ग्रुप का दो केस है।
ये जस्टू Justice अरुण कुमार मिश्रा वाली जो बात है, दुष्यंत दवे ने अडानी ग्रुप का पहले भी प्रतिनिधित्व किया है और अरुण कुमार मिश्रा के खिलाफ पहले भी कुछ बोला है, ये क्या है?
देखिए, ये ठीक कहा आपने बिल्कुल। उस समय मैंने इस विषय के ऊपर एक किताब भी लिखा है, ये है लूज पेजेस।
हाँ हाँ।
ये उस समय जो बिरला सहारा केसेस चल रहे थे, बिरला सहारा का जो कागज़ चल रहे थे, दिसंबर 2016 में Justice अरुण कुमार मिश्रा का जो भतीजा है, उनका एक शादी शादी हुई थी। वो ग्वालियर मध्य प्रदेश में एक बहुत बड़ा बड़ा एक आयोजन किया था और उस समय उस आयोजन में उस समय मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी आए थे, बहुत सारे लोग आए थे और दिल्ली में भी एक बड़ा रिसेप्शन हुई थी 2016, 18 दिसंबर 2016। और इसमें Justice अरुण कुमार मिश्रा, बहुत सारे वरिष्ठ जो वकील है, जजेस है, सुप्रीम कोर्ट के जो ऑफिशियल्स है, सबको बुलाया और उन्होंने कहा कि इसमें राजनाथ सिंह जी भी थे, अरुण जेटली जी भी थे, वसुंधरा राजे सी जाजे राजे भी थे और दुष्यंत जाते दावे जी ने ये भी कहा कि हमें ऐसे ये सब क्यों कहा, मैंने खुद वहां पे था उस दिन, तो उन्होंने खुला, मैंने खुद देखा ये सारे लोग।
हम्म। हम्म हम्म।
मगर उनका प्रश्न चिन्ह था कि ये Justice खेहर थे उस समय चीफ Justice ऑफ इंडिया, 18 दिसंबर वहां पे थे, का एक दिन के बाद वो चीफ Justice ऑफ इंडिया
हम्म।
बनना था और उस समय इनका कहा कि ये ठीक शोभा नहीं बना था। यही उनका सरल भाषा में यही था कि बड़े बड़े जो केसेस है, उस जैसे सहारा केस में शिवराज सिंह जी का भी नाम आया था, मगर उन्होंने अरुण मिश्रा जी बाद में ये सारे खंडपीठ के बेंच ये सारे केसेस डिसमिस कर दिया।
हम्म हम्म। हम्म।
तो एक तरह से Dushyant Dave जी का कहना है कि अरुण मिश्रा जी
हम्म हम्म
जो आज सत्ते में है, भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, इन लोग के साथ एक तरह से एक नज़दीक है, घनिष्ठता है।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने इस बार भी जैसे अडानी ग्रुप के ऊपर भी उन्होंने एक चीज़ बार बार कहा, उन्होंने नहीं कह रहे कि हमने केस का मेरिट में कुछ कह रहे हैं कि हमने आप जिस तरह से आपका जजमेंट आपने दिया, आपका राय आपने दिया, इसके बारे में भी वो कुछ नहीं कह रहे।
हम्म हम्म
उसका सिर्फ उन्होंने उन, उनका जो जो क्या कहते हैं शिकायत है Justice Gogoi की, आप किस तरह से ये खंडपीठ का गठन किया और इतने जल्दी में क्यों किया, और इन दो केस को आप छुट्टी के समय इतनी जल्दी में आपने क्यों इसका हियरिंग किया, और क्यों रजिस्ट्री ने ये केस, बहुत सारे ऐसे आगे पीछे केस था, इनको क्यों महत्व दिया, यही उनका सवाल है और सवाल उठा रहे।
हम्म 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 हम्म
और उनका जो 16 अगस्त का जो चिट्ठी है बहुत लोग को आश्चर्य कर दिया।
अब अब फिर से केस पर आते हैं, तो ये केस क्या था पूरा का पूरा, क्या है ये केस?
इसमें बहुत सारे केस हैं, मगर दो केस सबसे महत्वपूर्ण हैं।
हम्म।
एक है 10 साल पुराना केस है, ये अडानी पावर Mundra कंपनी और साथ साथ Gujarat Electricity रेगुलेटरी कमीशन, यानी कि Gujarat सरकार का जो विद्युत का जो नियंत्रण करने का जो संगठन है G E R C, Gujarat electricity regulatory commission. और उस समय एक समझौता था और इन्होंने एक Gujarat सरकार का एक कंपनी बोला था हम कोयला देंगे, मगर वो कोयला नहीं मिला और फिर बाद में एक और समझौता आया और इस विषय के ऊपर उस समय Gujarat सरकार का एक कंपनी है G U V N L, Gujarat Urja Vikas Nigam limited, इन्होंने शिकायत किया और कहा कि इस तरह से आपको करना नहीं चाहिए।
Gujarat Vikas limited.
मगर अरुण मिश्रा जी और उनका खंडपीठ में बी आर गवई और सूर्यकांत जी 2 जुलाई 2019 अडानी पावर को सपोर्ट करें और जो उसका जो अपीलेट ट्राइब्यूनल है इसका सारे व्यूज़ मान लिया।
हम्म
ये पहला केस है। और दूसरा केस है कि कोयला जो एक है पारसा कांता कोलियरीज लिमिटेड, ये एक तरह से ये अडानी ग्रुप में ही है और ये छत्तीसगढ़ में एक ब्लॉक है उसको कहते हैं पारसा कांता, वहाँ पे कोयला खनन, ये Rajasthan सरकार, Rajasthan राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, उसको MDO mining development authority operator कहते हैं। इसके मतलब Rajasthan सरकार का कंपनी एक तरह से एक ठेका दिया ये अडानी ग्रुप का कंपनी वहाँ से कोयला खनन करने के लिए। तो ये भी एक दूसरा केस था और यहाँ पे भी इन दोनों कंपनी Rajasthan राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड और ये पारसा कांटा में कुछ विवाद चल रहे थे, ये इसके बारे में भी बहुत जल्दी में सुप्रीम कोर्ट का जो खंडपीठ पीठ जिसमें Justice अरुण मिश्रा है, इन्होंने अडानी ग्रुप के सपोर्ट करके उनको उनके इन their favour favour में इन्होंने उनका राय दे दी। तो ये ये दो जो विषय है इसके ऊपर DushyantDave जी ने आ, सवाल उठाया।
ये कहा गया था कि इनकी तरफ से अडानी ग्रुप से कहा था कि बिजली की दरों को वो बढ़ाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने पहले शायद दिसंबर, शायद अप्रैल 2017 में इसको मना कर दिया, लेकिन Gujarat सरकार की तरफ से दिसंबर 2018 में कह दिया गया कि बिजली की दर बढ़े हुए दरों पर मुद्रा Mundra थर्मल पावर प्लांट से खरीदी जाएंगी। तो ये कैसे हुआ अचानक से कि सारी चीज़ें बदल गई सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद भी?
अप्रैल 2017 में एक सुप्रीम कोर्ट का एक खंडपीठ जिसमें Justice नारीमन भी थे, उनका राय था कि कोयला का खर्च बढ़ गया क्योंकि इंडोनेशिया से आप जो कोयला आयात कर रहे हैं इसका कीमत बढ़ गया। तो ऐसे तीन कंपनी था, इसमें एक अडानी ग्रुप का कंपनी है, एक टाटा ग्रुप का कंपनी है और ये एक एस्सार का कंपनी है। ये तीनों कंपनी उनका वो कोशिश कर रहे थे ये जो आ, जो कोयला का दाम बढ़ गया ये हम जो बिजली का उपभोक्ता है उनको हम उनको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
उससे पहले जब एक बिजली उत्पादन का एक कुछ कारखाना आप स्थापन करते हैं, आप एक ठेका, एक समझौता आते हैं, उसको कहते हैं पीपीए, पावर परचेस एग्रीमेंट, यानी कि बिजली को खरीदने का एक तरह से एक समझौता आपको दस्तखत करना पड़ता।
हम्म। हम्म
तो जब सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर आया, Gujarat सरकार ने एक और समिति गठन किया और ये समिति बोला कि इसको एक तरह से इसका बाईपास करके आप नया पावर परचेस एग्रीमेंट किया, सप्लीमेंट्री पावर परचेस एग्रीमेंट।
हम्म। हम्म।
ये सुप्रीम कोर्ट में क्यों गया? क्योंकि पहले जो स्थानीय जो राज्य सरकार Gujarat Electricity रेगुलेटरी कमीशन, उसके बाद जो सेंट्रल Electricity रेगुलेटरी कमीशन आता है, जो केंद्र सरकार में जो बिजली उत्पादन जो, जो बिजली का जो नियंत्रण करते हैं जो संस्था, और उसके है एप्टेल, अपीलेट अथॉरिटी, ये तीनों ने ये कंपनियों का सपोर्ट करके, फेवर करके राय दिया, मगर ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये आप नहीं दे सकता।
हम्म। हम्म।
मतलब इंडोनेशिया से आप जो कोयला आयात करते हैं इसका दाम बढ़ गया, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपका जो समझौता आपका है, ये आप जो उत्पादन कर रहे हैं, जो आपका उपभोक्ता है, इसको बढ़ाए।
हम्म
और सिर्फ ये Gujarat नहीं, अलग अलग राज्य है, इसमें हरियाणा है, पंजाब है, ये सारे राज्य भी ये बिजली जो आप Mundra उस इलाका में सो जो बड़े बड़े जो बिजली उत्पादन का जो कारखाना है वहाँ से उत्पादन हो रहा है और यहाँ पे वितरण होते हैं अलग अलग राज्य में। ये जो ये तीनों ये जो बिजली उत्पादन का जो बड़े बड़े कारखाना है, अडानी ग्रुप, टाटा ग्रुप और एस्सार ग्रुप में, Gujarat का पूरा जो बिजली का मांग है इसका 45% देते हैं और साथ साथ हरियाणा, महाराष्ट्र, Rajasthan और पंजाब में भी बिजली। मगर एक अभी एक केस है, अभी ये एप्टेल में है, अपीलेट अथॉरिटी फॉर Electricity, इसमें ये Gujarat का कंपनी भी है, जैसे मैंने कहा GUVNL Gujarat आपका जो ये जो उत्पादन Gujarat ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, और साथ साथ एक और संस्था है जो जो बिजली क्षेत्र का जो इंजीनियर्स है उनका एक संगठन है, All India Power Engineers Federation.
हम्म। निगम लिमिटेड। हम्म हम्म
इन्होंने एक अपील किया कि आपको ये देना नहीं चाहिए, क्योंकि उनका उनका कहना है कि वित्त मंत्रालय के DRI, directorate of revenue intelligence ने आरोप लगाया कि बहुत सारे कंपनी ने जिस तरह से कोयला आयात किया इंडोनेशिया में, इसमें दाम में कुछ गड़बड़ है।
हम्म
ये बहुत सारे केसेस चल रहे हैं, मुंबई हाई कोर्ट में भी, उच्च न्यायालय में केस हो रहे हैं।
हम्म
तो उनका कहना है कि ये जांच चल रहे है, तो जब तक जांच अभी तक पक्का नहीं हुआ तो आपको इस तरह से ये कंपनियों को अलग एक समझौता बना के जो आपका जो बिजली ज़्यादा आपका जो खर्च है, जो जो आपका जो दाम बढ़ गया, ये आप उपभोक्ता के ऊपर आपको देना नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
और ऐसा एक और है कि ये सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ने एक तरह से कहा, और Rajasthan में भी एक ऐसा कवाई करके एक एक बिजली उत्पादन हो रहा है वहाँ पे एक अडानी ग्रुप कंपनी, वो भी इस तरह से एक काम किया जो सुप्रीम कोर्ट का अप्रैल 2017 का जजमेंट एक तरह से बाईपास करने का कोशिश में है।
हम्म
इससे पहले मैं कहना चाहता हूं कि ये जो सारे जो विवाद चल रहे थे, इससे पहले Gujarat सरकार ने एक समिति गठन किया, हाँ, और ये समिति भी यही राय दिया कि हमें इस तरह से आगे बढ़ना चाहिए।
हम्म हम्म
और ये समिति में बहुत सारे लोग थे, बड़े बड़े वरिष्ठ लोग थे।
हम्म
इसमें एक जज साहब थे, हम हम सबका नाम अभी अभी आपको बता देते हैं कौन कौन थे।
हम्म
और हम लोग इस विषय के ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स भी लिखे हैं और और भी लिख रहे हैं।
हम्म
ये एक भूतपूर्व सुप्रीम कोर्ट का जो आ, सबसे उच्च न्यायालय है, उनका एक न्यायाधीश है, जज साहब है आर के अग्रवाल, और एक भारतीय रिजर्व बैंक का डेप्यूटी गवर्नर है एस एस Mundra जी हैं, और एक है C R C Central Electricity Regulatory Commission, जो केंद्रीय बिजली आ, का जो नियंत्रण का जो जो संगठन है, इनका भी एक चेयरपर्सन है प्रमोद देव।
हम्म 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 हम्म
जुलाई 2018 में इन्होंने आ, एक समिति गठन किया, क्योंकि उनका कहना है ये तीन बड़े बड़े बिजली उत्पादन है भारतवर्ष में, जो पावर प्लांट है, जो बिजली उत्पादन का कारखाना है, इसमें सबसे बड़े हैं ये तीन।
हम्म हम्म हम्म
तो ये कंपनी एकदम उसका बिजली उत्पादन कम हो गया था। एक समय बोल रहे थे हम ये बेच देंगे, हमको नहीं चला।
हम्म
तो इसको बचाने के लिए बैंक भी सरकार के ऊपर दबाव दे रहे, क्योंकि बैंक ने ऋण दिया और वो कहेंगे कि ये कारखाना ही अगर बंद हो जाएगा तो बैंक कैसे वो अपना ऋण वापस हो जाएगा।
हम्म हम्म
ये सारे जितने उन्होंने लोन्स दिए हैं, जो ऋण दिया है, ये एनपीएस या यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हुआ। तो इसीलिए अभी जो मामला अभी चल रहा है, जो केसेस चल रहा है, अभी एप्टेल में है, पता नहीं कहाँ हो जाएगा, अभी एप्टेल का क्या राय होगा, ये फिर दोबारा सुप्रीम कोर्ट जाएगा कि नहीं।
हम्म
जो मुद्दा है ये कि आपका कोयला का दाम बढ़ गया, जो भी कारण हो सकता है, विदेश से जो आप आयात कर रहे हैं इंडोनेशिया से, उसका दाम बढ़ गया।
हम्म हम्म
तो आपने जब आपको ठेका मिला था उस समय तो आपने नीलाम में आपको मिला, और उस, उस समय आपने कहा कि हम इतने रेट में हम जो उपभोक्ता है उनको हम बिजली देंगे, आप एक नया ठेका कर रहे हैं।
हम्म हम्म प्रोवाइड कराएंगे, हाँ।
तो एक तरह से आज ये जो ज़्यादा पैसा है, ये एक तरह से जो आप कारोबार कर रहे हैं, इसमें भी कुछ जोखिम होता है, एक रिस्क होता है।
लेकिन
तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है ये रिस्क आप जो आप जिसको ठेका मिला है, आप जो कारोबार कर रहे हैं, आपको ये, ये रिस्क, आपको ये जोखिम आपके ऊपर होना चाहिए। मगर आप ये ज़्यादा पैसा क्यों उपभोक्ता को दे रहे हैं, उपभोक्ता से क्यों ले रहे हैं आप?
लेकिन अगर लेकिन अगर मैं उनकी प्रतिनिधि की तरफ से एक सवाल रखूं कि ये तो नियंत्रित होता नहीं कि कोयले के दाम भविष्य में किस तरह से बढ़ेंगे, और अगर इस आधार पर वे कहते हैं कि नहीं अगर दाम बढ़ते हैं और वही कंपनी चला रहे हैं तो वो कहें कि उपभोक्ता से मैं अधिक हम अधिक दाम लेंगे, तो इसमें कहाँ तक तार्किकता दिखती है आपको?
ये पहला जो ठेका था कॉन्ट्रैक्ट में ये नहीं था, जो पहले जो पीपीए पावर परचेस एग्रीमेंट उसमें नहीं था।
हम्म हम्म
आप ये नया जो सप्लीमेंट्री जो पावर परचेस उसमें आपने डाल दिया ये चीज।
हम्म हम्म अच्छा हम्म
तो इसी के ऊपर आज विवाद चल रहे हैं कि आपका जो जोखिम है, आपका जो रिस्क है, ये आप बिजली का दाम बढ़ा के, कीमत बढ़ा के उपभोक्ता से क्यों ले रहे हैं?
हम्म
आपको जब ठेका मिला था वो बिजली का कारखाना का स्थापन करने के लिए, उस समय तो आपको ये मालूम होना चाहिए था। और आज नहीं, आप जानते हैं एक बार आप कारखाना लगाएंगे बहुत साल चलेगा, बहुत दशक चलेगा, और उसी समय आपको तो ये सारे चीज़ आप तो कारोबार कर रहे हैं, तो रिस्क आपको लेना चाहिए।
हम्म हम्म
यही है विवाद के विषय।
हम्म। अंतिम सवाल आपसे, इस पूरे प्रकरण में आपको ये तो पूरी तरह से इशारा इशारों में दिख ही रहा है कि सरकार कहीं ना कहीं बहुत अधिक साथ दे रही है अप्रत्यक्ष तरीके से अडानी ग्रुप को।
देखिए, ये अभी मामला बहुत जटिल है।
हम्म हम्म
एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि उसको ज़्यादा मदद मिला कि नहीं, अडानी ग्रुप कह के नहीं, हम तो देश के हित में काम कर रहे हैं, हम जनहित में अपना काम कर रहे हैं, हमें ये करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म,
और आप अगर बारीकी से देखेंगे, आप कहेंगे एक तरह से पूरा जिस तरह से सरकार अपना नीति, अपना नियम, जिस तरह से सिर्फ सरकार ने जो नियंत्रण करने का जो जो अलग अलग अधिकार अधिकारी जो होते हैं, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ होते हैं, उन्होंने किस तरह से अलग अलग कानून और ठेका का अलग अलग जो क्लॉजेस है किस तरह से इंटरप्रेट किया, इसके ऊपर एक विवाद चल रहा है और अभी भी चल रहा है।
हाँ। हम्म
और मैं समझ रहा हूँ कि चलेगा और भी कुछ दिन। हम हमें हमें एक हम हमारा वो सारे जो सुप्रीम कोर्ट का जो अप्रैल सत्रह दो हज़ार सत्रह का ऑर्डर का हम एक तरह से देख रहे हैं, इन लोग और इन इन और एक दूसरी दृष्टिकोण से देख रहे हैं, और हमारे सबसे उच्च न्यायालय इसके ऊपर राय लेंगे।
हम्म शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बिजली की दरें नहीं बढ़ाई जाएंगी, Gujarat सरकार ने कहा कि बिजली की दरें बढ़ाते हैं। देखिए, सोचते रहिए आगे क्या हुआ। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.